हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे paneer ki sabji. paneer ki sabji बनाने के लिए एक बड़ा चम्मच तेल लें और उसे गरम कर लें। मैंने यहाँ पर एक मिक्सर के जार लिया है, उसमें दो बड़े कटे हुए tamatar, थोड़ा सा lahsun और चार sukhi Lal mirch ली है और इन्हें अच्छे से पीस लेंगे। इन्हें अच्छे से पीसने के बाद जब तेल गरम हो जाए तो उसमें एक चम्मच जीरा डालें और जीरा डालने के बाद पीसे हुए मसाले को अच्छे से डाल दें और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लें। जब अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसके अंदर एक चम्मच Lal mirch powder डालेंगे, एक चम्मच haldi powder डालेंगे, एक चम्मच Dhanya power डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढक कर इन्हें तेल छोड़ने तक अच्छे से पकाएँगे। ग्रेवी अच्छे से पक कर तैयार हो गई है, इसने तेल भी छोड़ दिया है। अब हम इसके अंदर पनीर डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे ढक कर पाँच मिनट तक और पकाएँगे। पाँच मिनट बाद ये सब्ज़ी अच्छे से पककर तैयार हो गई है। अब हम इसके अंदर बारीक कटा हुआ थोड़ा हरा धनिया डालेंगे। हरा धनिया डालने के बाद इसमें थोड़ी सी मसली हुई कसूरी मेथी डालेंगे और इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स करने के बाद ढक कर दो मिनट तक पका लेंगे। दो मिनट बाद ये देखिए paneer ki sabji अच्छे से बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसे सर्व करेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thank you.